अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक। तो आज झटपट सी बनने वाली रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी। मेरे पास घर में मौजूद थी सवैयाँ और मेरा मीठा खाने का बहुत दिल कर रहा था और मेरे पास कंडेंस मिल्क पड़ा हुआ था। तो सबसे पहले मैंने जो है वो पैन में जो सवैयाँ रखी, इनको मैंने जो है वो मीडियम आंच पे इनको हल्का सा सिर्फ बग़ैर आयल के इसको मैंने फ्राई करना स्टार्ट कर दिया। बहुत दिल कर रहा था मीठा खाने का कि घर में कुछ मीठा होना चाहिए। तो बच्चों की भी फरमाइश थी कि मम्मा कुछ मीठा खाया जाए, बाज़ार से बेहतर यह है कि घर में जो चीज़ मौजूद हो बंदा उससे बना ले। तो मैंने कहा चले अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करते हैं। तो मैंने जो है वो फटाफट से ये सवैयाँ ली, इनको क्रश करके मैंने पैन में डाला और इनको मैं जो है वो सिंपल रोस्ट कर रही हूँ। इसको नॉर्मल फ्लेम पे, मीडियम फ्लेम पे मैं इनको रोस्ट करूँगी। तो थोड़ा सा इनका जो है वो रंग थोड़ा सा चेंज होना स्टार्ट होगा तो तब मैं जो है इसके अंदर कंडेंस मिल्क जो है वो ऐड करूँगी। तो मैंने जो है एक पाव सवैयाँ मैंने ली थी और उसमें जो है वो एक डिब्बा कंडेंस मिल्क मैंने ऐड कर दिया था। इसके अलावा मैंने इसके अंदर कोई और चीज़ ऐड नहीं की। ये देखें आपके सामने सवैयाँ जो हैं वो रोस्ट होना स्टार्ट हो गई, इनका कलर भी थोड़ा चेंज हो गया। यहाँ पे मैंने एक प्लेट ली और प्लेट के अंदर मैंने जो है वो आयल ग्रीस किया, उसको अच्छी तरह फिंगर से मैंने इसको स्प्रेड कर लिया। पूरी प्लेट पे मैंने इसको अच्छी तरह से लगा लिया ताकि जो हमारी सवैयाँ होंगी जब हम इसमें डालेंगे तो ये जो है चिपके नहीं। तो यहाँ पे हमारी सवैयाँ जो हैं वो रोस्ट हो चुकी थी। यहाँ पे मैंने इसके अंदर कंडेंस मिल्क जो है वो ऐड करना स्टार्ट किया। फ्लेम जो है वो मैंने ऑफ़ कर दी थी और पैन जो है वो काफ़ी गर्म है, तो इसलिए जो है वो मैंने इसको थोड़ी देर के लिए नीचे भी उतार लिया था ताकि जो है वो मज़ीद रोस्ट ना हो। तो इनके अंदर मैं कंडेंस मिल्क साथ साथ ऐड करूँगी और इसको प्रॉपर मिक्स करती रहूँगी ताकि इनके अंदर हर जगह पे सवैयों के अंदर कंडेंस मिल्क अच्छी तरह रच जाए। डब्बा मैंने जो है वो अच्छी तरह साफ़ कर लिया और इसको प्लेट में निकाल लिया। तो ये काफ़ी हार्ड होना स्टार्ट हो जाती हैं, तो ये मैंने इसको फौरी से निकाल कर गरम गरम जो है वो मैंने इसको सेट कर लिया प्लेट के अंदर। इस तरीके से मैं इसको सेट करूँगी। तो बहुत टेस्टी और बहुत ही इजी रेसिपी है, झटपट सी बनने वाली क्रंच सवैयों की रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो ये हमारी प्रॉपर तरीके से है, इसको मैंने प्लेट में सेट कर लिया है। यहाँ पे मैंने थोड़ी सी गार्निश जो है वो बादाम की की, आपकी मर्ज़ी आप करें या ना करें। और इसको डीप फ्रीज़र में जो है तकरीबन इसको 10 से 15 मिनट के लिए रखेंगे। तो मिलते हैं 10 मिनट बाद। यहाँ पे मैंने ये फ्रीज़ की हुई जो है वो अपनी सवैयाँ, क्रंच सवैयाँ जो है वो मैंने निकाली हैं। इनको जो है वो मैं कट करके इनको पीसेस कर लूँगी। तो इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफ़िज़।